नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं। जैसे आप अपने मोबाइल में कॉल हिस्ट्री देख सकते हैं कि आपके पास किसका फ़ोन आया था, किसे आपने फ़ोन लगाया था, दिनांक, समय सब उसमें जैसे दिखाई देता है, उसी तरह आप अपने आधार कार्ड की भी आधार हिस्ट्री पता कर सकते हैं, जिसमें आपको UIDAI का जो पोर्टल है उस पर आपको जाना है, वहाँ से लॉगिन करना है। वो सारी जानकारी हम एक वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। उसमें आपको सब दिखाई देगा कि आपके आधार कार्ड का किस दिनांक को, किस समय, किस माध्यम से उपयोग किया गया था, बायोमेट्रिक मतलब अंगूठा लगा के किया गया था या फिर ओटीपी के माध्यम से किया गया था, सारी जानकारी उसमें आती है। स्टेटस भी पता लगता है उसमें कि वो सक्सेसफुल रहा या नहीं रहा, सब रहता है उसमें। तो चलिए हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, आप UIDAI के पोर्टल पर जाते हैं, वहाँ से आप लॉगिन करते हैं। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे वैसे ही आपको एक पेज दिखाई देगा जहाँ पर लिखा होगा एंटर आधार। वहाँ आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, जो कि आधार कार्ड पर दोनों तरफ लिखा रहता है बारह डिजिट का। आप वो आधार कार्ड उस पर नंबर डालेंगे, उसके नीचे आपको कैप्चा दिखाई देगा, वहाँ आपको कैप्चा डालना है। मैंने आधार कार्ड नंबर ब्लर कर दिया है क्योंकि ये गोपनीय चीज़ें होती हैं, ये कभी किसी को शेयर नहीं करनी चाहिए, इसलिए मैंने ब्लर कर दिया है। हम यहाँ पे कैप्चा डालते हैं और कैप्चा डालने के बाद सेंड ओटीपी करते हैं। कैप्चा हमारा गलत हो गया है, कैप्चा हम फिर से डालेंगे। कैप्चा में ये ज़रूर ध्यान रखना है कि कैपिटल स्मॉल लेटर अच्छे से आपको देखने हैं, वही डालेंगे। अगर थोड़ा सा भी गलत हो जाता तो वो एक्सेप्ट नहीं करता है। उसके बाद सेंड ओटीपी करते हैं और एंटर ओटीपी यहाँ पे आपको करना है। आपका ओटीपी उसी नंबर पे आएगा जो आपके आधार कार्ड से लिंक है ऑलरेडी, उसी पे आपका ओटीपी आएगा। अब यहाँ पे हम अपना ओटीपी डालते हैं और ये हम ओटीपी जैसे ही डालेंगे, ओटीपी डालने लॉगिन करते हैं। लॉगिन करेंगे तो आपको एक अलग पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आप लॉगिन हो चुके हैं, आप यहाँ से आधार डाउनलोड कर सकते हैं, एड्रेस अपडेट कर सकते हैं और भी बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं, आप कर सकते हैं। हमें जाना है ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री पर। ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री पर जाएंगे तभी हमें अपनी जो आधार हिस्ट्री है वो पता चलता है। तो हम पहुँचे, उसके बाद आपको सेलेक्ट मॉडलिटी ऑप्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो पाँच छः ऑप्शन आते हैं, तो आपको उसमें से ऑल सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप ऑल सेलेक्ट करेंगे उसके नीचे आता है स्टार्ट एंटर स्टार्ट डेट। यहाँ पे आपको वही डेट बननी है जो आप छः महीने पहले तक का इसमें देख सकते हैं। तो छः महीने से ज़्यादा भरेंगे तो वो मान नहीं करेगा, तो आप छः महीने से के अंदर ही डेट रखनी है। उसके बाद जैसे ही आप ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री फैच करते हैं वैसे ही आपको एक नीचे खुल के आ जाता है, जिसमें आपको दिखाई देगा ओटीपी, बायोमेट्रिक, डेमोग्राफिक और नीचे लिखा होगा तुम्हारा स्टेटस कि क्या है, किस दिनांक को कितने बजे आपका आधार कार्ड इस्तेमाल हुआ है। यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि बहुत ही आसान सी प्रक्रिया है, इससे आप ये भी पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड का कोई गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहा है। यदि कर रहा है तो आप उसकी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको जागरूकता संबंधी वीडियो मिलते रहें। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे कि लोग जागरूक होते रहें। धन्यवाद।